कलसाम को फोनी में कत्यन दुर्भाग्यपुर्ण और दुखत घटना हुई बस के ड्राइबर को आतंकवादियों निसाना बनाया जिससे बस और नियंतिल जोकर की खाई में गिरी अब तक भी सूचना के हिसाब से नौ लोगों की मत्यु हुई है और 33 लोग घायल है अठारा लोग जम्यु मेटिकल कालेज में अभी मैं देखका आया हूँ जो है वह नराएना हस्पिटल में है मैं अभी उनको देखने जा रहा हूँ कल साम को ही रेस्क्यू ऑपरेशन में परसासन ऑर स्केर्शेस के लोगों ने सब को रेस्क्यू किया था जॉइन्ट आपरेशन पुलिस CRPF और आर्मी ने लांच किया हुआ है जो लोग भी इसके लिए जिम्मेदार हैं उनको निश्चित रूप से दंड मिले उसका प्रयास हो रहा है बीजीपी स्वैम अपनी टीम के साथ मौके पर हैं सबसे पहली प्रास मिक्ता हमारी यह है कि जो घायल है उनको हर हाल में बचाये जाए यह हम जानते हैं कि मौत का कोई मौावजा नहीं होता है फिर भी उनके परियनों को एक सहायता के तोर पर दसलाख रुपए जमू कस्मीर प्रसासन ने मृत्कों को और घायल लोगों को पचास जार रुपए देने का फैसला किया है यह हम देश को आस्वस्त करना चाहते हैं कल से माननी प्रधान मंत्री जी और गरी मंत्री जी भी मामले पर नजर बनाए हुए मेरी उनसे भी बात हुई है जो लोग भी जिम्मेदार हैं उन्हें बक्सा नहीं जाएगा एक नापाक कोशिस हुई है कि जमूरी जन को भी किसी तरीके से तर्माइल में लाया जाए और मुझे लगता है कि एक नापाक कोशिस है जिसे हर हाल में बिफल किया जाएगी